सुनने में आया है कि Lara Dutta और उनके बॉयफ्रेंड Kelly Dorji के बीच का रिश्ता बहुत ही दिलचस्प है। हाल ही में जब लारा से पूछा गया कि क्या केली को उनके छोटे कपड़े पहनने से कोई ऐतराज है, तो लारा ने कहा कि वो फिल्मों में किरदारों के हिसाब से कपड़े पहनती हैं और वैसे भी वो अपनी पसंद के मुताबिक काम करने के लिए या फिर कुछ भी पहनने के लिए बिल्कुल आज़ाद हैं। हाँ, अगर उन्हें ऐतराज़ होगा तो मेरी बात मानने के अलावा उनके पास और कोई चारा भी नहीं है। शाबाश लारा, आपने अपनी राय कम से कम खुलकर तो जाहिर की। एनीवे, Bollywood से जुड़ी और खबरें सुनते हैं एकदम करंट सेगमेंट में। हाय, मैं हूं श्वेता कवात्रा और आपका करंट Bollywood में स्वागत है। शुरुआत करते हैं इस खबर के साथ। सुनने में आया है कि एवरग्रीन Dev Anand अपनी पांच पुरानी हिट फिल्मों को फिर से रिलीज करने जा रहे हैं, जिनमें चार ब्लैक एंड व्हाइट फिल्मों के अलावा रंगीन फिल्म Guide भी शामिल है। सुनने में यह भी आया है कि films के म्यूजिक भी रीमिक्स किए जाने वाले हैं। Censor, love at Times Square और गैंगस्टर जैसी बोरिंग फिल्में बनाने के बाद आखिरकार देव साहब को अपने दर्शकों पर रहम आ ही गया। आपके इस निश्चय से तो डिस्ट्रीब्यूटर्स और दर्शक दोनों ही बहुत खुश हो गए होंगे। सुनने में आया है कि Sanjay Dutt और सैफ अली खान के बीच काफी खिटपिट चल रही है। इतना ही नहीं, फिल्म मेकर विधु विनोद चोपड़ा की फिल्म परिणीता के सेट्स पर दोनों के बीच काफी तनाव रहता है। अंदर की बात यह है कि Sanjay Dutt छोटे नवाब की एक्स वाइफ अमृता सिंह को काफी सपोर्ट करते हैं। पता नहीं कुछ लोगों से अपनी बीवियां तो संभलती नहीं, दूसरों की बीवियों को सपोर्ट करने चल पड़ते हैं। सुनने में आया है कि Celina Jaitly आजकल साउथ में बहुत वक्त बिताने लगी हैं। वजह यह बताई जा रही है कि आजकल उनके और साउथ के सुपरस्टार Vishnu Vardhan के बीच कोई खास दोस्ती हो गई है। लगता है कि जानशी और खेल जैसी फिल्में करने के बाद अब सेलिना समझ ही गई हैं कि Bollywood में उनका कोई फ्यूचर ही नहीं है। यहाँ लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। Welcome back. अपनी बोल्ड फिल्मों के लिए तो मेघना नायडू चर्चे में रहती हैं, लेकिन आजकल वो एक अलग ही कंट्रोवर्सी में घिरी हुई हैं। सुनने में आया है कि उन्होंने अदा विल किल यू नाम की एक फिल्म के लिए साइनिंग अमाउंट तो ले लिया, लेकिन फिर डेट्स नहीं दी। अब फिल्म के निर्माता अनूप श्रीवास्तव ने उनके खिलाफ एक कंप्लेंट भी कर दी है। मेघना, हवस जैसी बेहतरीन फिल्मों की वजह से आपकी रेपुटेशन वैसे ही इतनी अच्छी है और अगर आपका बर्ताव ऐसा ही रहा तो आपको हवस जैसी फिल्में भी मिलनी बंद हो जाएंगी। नेहा धूपिया का कहना है कि जो टॉप की एक्ट्रेसेस कल तक कहती थी कि नेहा में टैलेंट नहीं है, इसीलिए वो फिल्मों में काम करने के लिए सेक्स अपील का सहारा लेती हैं, वही एक्ट्रेसेस आज अपनी फिल्मों में इनसिक्योरिटी की वजह से एक्सपोज भी कर रही हैं और पर्दे पर किसिंग सीन्स भी। चलिए नेहा, आपको कम से कम लोगों को जवाब देने का मौका तो मिल गया। इसे कहते हैं ईंट का जवाब पत्थर से देना। आइए यहाँ लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। Bollywood में आपका फिर से स्वागत है। सुनने में आया है कि कमल हसन को हाल ही में उनकी परफेक्शनिज्म थोड़ी महंगी पड़ गई। अपनी फिल्म मुंबई एक्सप्रेस के लिए कमल एक डेंजरस बाइक स्टंट कर रहे थे जब उनकी बाइक आउट ऑफ कंट्रोल चली गई और उन्हें काफी चोट पहुंची। कमल जी, जिसका जो काम है उसे करने दीजिए, वरना खतरा भी आपका और नुकसान भी आपका।